हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं कि Sameer Wankhede के पिताजी ने Minister Nawab Malik के खिलाफ बॉम्बे High Court में एक कंटेम्प्ट का केस फाइल किया है, यानी कि कंटेम्प्ट पिटीशन फाइल किया है और इस बारे में डिटेल्स आ गई है। मैं आपको बहुत ही ब्रीफली क्या-क्या उन्होंने इल्जाम लगाया है, किस-किस तारीख को उनका ऐसा कहना है कि Minister Nawab Malik ने वायलेशन किया है कोर्ट के ऑर्डर्स का और अपने ही अंडरटेकिंग का उन्होंने उल्लंघन किया है, वायलेशन किया है, इस बारे में डिटेल्स आ गई है। दोस्तों, Minister Nawab Malik के खिलाफ Sameer Wankhede के पिताजी ने पहला जो इल्जाम लगाया है इस पिटीशन में, उन्होंने कहा है कि 28 दिसंबर 2021 को कास्ट स्क्रूटनी कमेटी के प्रोसीडिंग्स के बारे में जब वो बात कर रहे थे तो उन्होंने Sameer Wankhede के कास्ट सर्टिफिकेट को फेक बताया था। तो ये पहला उल्लंघन उन्होंने किया था अपने अंडरटेकिंग की कि वो Sameer Wankhede के फैमिली के खिलाफ कोई भी डिफेमेटरी रिमार्क्स नहीं बोलेंगे या देंगे। और फिर जनवरी 2, 2021 को Minister Nawab Malik ने दो ऑडियो क्लिप्स रिलीज किए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में और इस ऑडियो क्लिप्स में Sameer Wankhede के पिताजी का ऐसा कहना है कि Sameer Wankhede को इसमें टारगेट किया गया है और उनको फ्रॉडस्टर लेबल किया गया है। तो ये दूसरा उल्लंघन ऐसा उनका मानना है कि Minister Nawab Malik ने किया है अपने अंडरटेकिंग का जनवरी 2 को ऑडियो क्लिप्स को रिलीज करके। और तीसरा उल्लंघन उन्होंने किया है जनवरी 3, 2021 को, जब वो ये कह रहे थे कि Sameer Wankhede को रिमूव किया गया है एनसीबी से उनके करप्ट काम के लिए। उनका जब करप्ट काम एक्सपोज हो गया तब उनको एनसीबी से रिमूव कर दिया गया है। तो Sameer Wankhede के पिताजी का ऐसा मानना है कि यह भी एक उल्लंघन है। उन्होंने अंडरटेकिंग दिया था Minister Nawab Malik ने कि वो Sameer Wankhede के फैमिली के खिलाफ कोई भी डिफेमेटरी रिमार्क्स नहीं देंगे, लेकिन उन्होंने यह कहकर कि Sameer Wankhede को करप्ट काम के लिए हटाया गया है एनसीबी से, ये एक उनके अंडरटेकिंग का उल्लंघन है और उनके फैमिली की डिफेमेशन है। तो दोस्तों, अब ये कंटेम्प्ट जो केस है ये फाइल किया है Sameer Wankhede के पिताजी ने। अब देखते हैं कि बॉम्बे High Court इस पर क्या फैसला सुनाती है, इस पर किस तरह की हियरिंग होती है और क्या ऑर्डर आता है। वैसे अगर ये सब सच साबित हो गई तो दोस्तों Minister Nawab Malik के लिए ये मुश्किल की घड़ी होगी, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि अपने अंडरटेकिंग को अगर आप कोई भी अंडरटेकिंग देते हैं बॉम्बे High Court में या किसी भी High Court में, तो उसको आपको मानना होता है और अगर आप नहीं मानते हैं तो ये कोर्ट की कंटेम्प्ट होती है और इसके लिए आपको सजा मिल सकती है। दोस्तों, अब देखते हैं जैसे जैसे खबर आएगी मैं आपको जरूर बताऊंगा। फिलहाल तो यही खबर है कि कंटेम्प्ट केस फाइल किया गया है Minister Nawab Malik के खिलाफ बॉम्बे High Court में। दोस्तों, बनेगा मेरे चैनल से, मिलता हूं अगले वीडियो में। Bye bye.